जस्ट फोर कोड दोस्तों, आ गया आप लोग एक अमेजिंग चैप्टर लेके रिएक्ट CRUD ऑपरेशन का, यानी कि जो हमारा CRUD ऑपरेशन चल रहा था reactjs में, उसी का ये आगे का पार्ट है, ठीक है। तो आगे हमें काम करना है, लेकिन उससे पहले आपको मैं बता दूँ, ये जो सॉफ्टवेयर है mongodb कंपास, ये आपके पीसी में होना चाहिए, क्योंकि आगे अब हमें डेटा इंसर्ट करना है डेटाबेस के अंदर, यानी कि यहाँ पर जो भी इनपुट किया जाएगा वो डेटा डेटाबेस के अंदर इंसर्ट करना है। इसलिए आगे काम करने के लिए ये जो सॉफ्टवेयर है आपके पीसी में इंस्टॉल होना चाहिए। इसको इंस्टॉल करने के लिए आप ये वाला वीडियो देखेंगे, आपको मेरे ही चैनल पे जाना है, यानी कि मेरे चैनल पे ही आपको वीडियो दिख जाएगा। देखिए प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएंगे, प्लेलिस्ट में सबसे पहले आपको बता दूं, ये जो अभी वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है वो इस वाले प्लेलिस्ट में जाएगा, इस वाले में भी जाएगा और CRUD इन reactjs इसमें भी जाएगा, ठीक है। और आपको वीडियो कौन सा देखना है उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, वहाँ पर भी क्लिक करके आप डायरेक्ट पहुँच सकते हैं। इसके अंदर से आपको ये वाला वीडियो देखना है, क्योंकि आपको जो है करना क्या है, mongodb कंपास को डाउनलोड करना है। तो ये वाला जो वीडियो आपका चैप्टर फाइव, इसके अंदर से देखेंगे, ठीक है। चैप्टर फाइव में देखेंगे कि शुरुआत में <clears throat> यहाँ पर शुरुआत में आपको बताया गया है कि कैसे डाउनलोड करना है। शुरुआत में आपको यहाँ से यहाँ तक बताया गया कैसे इंस्टॉल करना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। थोड़ा सा स्किप करेंगे वीडियो, लगभग आठ मिनट के पास आएंगे और यहाँ पर देखेंगे कि किस तरीके से इन्वायरमेंट वेरिएबल को सेटअप कराया गया है नौ दस मिनट के बाद, ठीक है। तो इन्वायरमेंट वेरिएबल का जो सेटअप कराया गया है वो भी देख लेंगे आप, ठीक है, तभी आपका सेटअप होगा। जब एक बार पूरा सेटअप हो जाए उसके बाद जब फर्स्ट टाइम इस, इस वाले एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो इस तरीके से दिखेगा यहाँ पर mongodb URL ये वाला, इसी पे बस कनेक्ट कर देना है, ठीक है। ये कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद दो चार डेटाबेस यहाँ पर आपको दिखेगा, ठीक है। तो मेरे में इतना सारा डेटाबेस है क्योंकि मैंने पहले से भी काम किया इसलिए तो मेरे में इतना सारा डेटाबेस दिख रहा है। आप में हो सकता है दो चार ही डेटाबेस हो, ठीक है। जो डेटाबेस डिलीट कर, डिलीट करना होगा उसको डिलीट कर सकते हैं यहाँ से। जो डिफॉल्ट रहेगा उसको डिलीट नहीं करेंगे, उसको रहने दीजिए वैसे ही, ठीक है। चलिए आगे काम करेंगे। तो आगे काम करने के लिए आपको बैकएंड के नाम से एक फोल्डर जाएगा, यानी कि बैकएंड के नाम से एक फोल्डर जाएगा, वो भी डिस्क्रिप्शन से ही आप डाउनलोड कर पाएंगे। यानी कि बैकएंड वाला जो फोल्डर है डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर लेंगे। सबसे पहले इस फोल्डर में देखेंगे कि नोड मॉड्यूल फोल्डर है कि नहीं है। जैसे इस फोल्डर के अंदर अभी नोड मॉड्यूल फोल्डर नहीं है तो उसको आपको इंस्टॉल करना है। इसके अंदर सीएमडी में जाएंगे, यानी कि इसको कमांड प्रॉम्प्ट में ओपन कर लेंगे इस तरीके से। यहाँ पर लिखेंगे npm i, आपको लिखना है npm i इस तरीके से, तो नोड मॉड्यूल फोल्डर उसके अंदर इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। जब एक बार नोड मॉड्यूल फोल्डर इंस्टॉल हो जाए उसके बाद आपको फिर से एक और चीज़ इंस्टॉल करना है, एक और कमांड चलाना है। मैं सी एल एस करके थोड़ा जूम कर, पहले तो npm i चला लेंगे इस तरीके से, npm i, ठीक है। उसके बाद देखेंगे तो नोड मॉड्यूल फोल्डर आपका इसके अंदर इंस्टॉल हो चुका होगा। ये देखिए नोड मॉड्यूल फोल्डर आ गया, अभी तक नहीं था, अब ये आ गया। उसके बाद आपको एक और कमांड चलाना है npm, ऐसे चलाना है npm i hyphen g nodemon, ठीक है, ये आपको चला देना है। तो npm i, npm i hyphen g nodemon, ये आपको कमांड चलाना है, इंटर प्रेस कर देंगे, ये कमांड चल जाएगा। उसके बाद ही आपको यहाँ पर लिखना है नोडमोन।
मैंने ये कमांड चला रखा है इसलिए मैं ये कमांड नहीं चला रहा हूँ। ऐसे लिखेंगे N P M I hyphen G nodemon, ठीक है। नोडमोन कमांड जरूर चला लेंगे इंटर प्रेस करके। उसके बाद यहाँ पर जब ये इंस्टॉल हो जाए उसके बाद आपको नोडमोन लिखना है यहाँ पर। जैसे आप नोडमोन लिखेंगे आपका जो एपीआई सर्वर है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि जो हमारा एपीआई सर्वर है वो स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। स्टार्ट हो गया, अब आगे आप काम कर सकते हो। तो आगे काम करने के लिए एपीआई सर्वर स्टार्ट करना कंपलसरी है, यानी कि आगे इसके बाद जो भी वीडियो जाएगा अगर उसमें एपीआई सर्वर मैं स्टार्ट नहीं करता हूँ तो आपको बस सीएमडी में जाना है, टाइप करना है नोडमोन, ठीक है। नोडमोन टाइप करेंगे आपका एपीआई सर्वर स्टार्ट हो गया। अब आप आगे काम कर सकते हो। डेटा रजिस्टर करना है, ठीक है। तो आपको मैं बताऊंगा किस एपीआई पे आपको काम करना है डेटा रजिस्टर करने के लिए। मैं आपको वो जो है एंड पॉइंट दूंगा, उसी को आपको रजिस्ट्रेशन के फॉर्म में यूज करना है रजिस्टर करने के लिए। मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में, लेकिन उससे पहले ये सारे कमांड चला लेने हैं। उसके बाद उससे यानी कि आपका जो project है ये वाला, यानी कि CRUD ऑपरेशन वाला, इसको भी रन कर लेना है और वी एस Code में भी ओपन कर लेना है। वी एस Code में ओपन कर लीजिए, ब्राउजर में भी रन कर लीजिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये जो फॉर्म है इसको हमें फिल करके सबमिट करना है और डेटाबेस में डेटा इंसर्ट करना है। डेटाबेस का मतलब mongodb कंपास के अंदर यहाँ पर कहीं डेटाबेस बनेगा और डेटा इंसर्ट होगा। तो यहाँ पर आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, वो सब ऑटोमेटिक बनेगा। मैंने उस एपीआई के अंदर सब कुछ कर दिया है, आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। मैं आपको बताऊंगा कैसे क्या करना है, ठीक है। तो आज ये जरा अपने वी एस Code में यहाँ पर देखिए, आपने लास्ट टाइम काम किया था, यहाँ पर हमने नेक्स्ट डे वर्क लिखा था। तो यहाँ पर आप अपना हमारा यानी कि हमने अभी तक जेसन प्लेस होल्डर का जो है यूआरएल यूज किया था। अब अपना यूआरएल डालिए जरा यहाँ पर इस तरीके से H T T P colon double, ये रजिस्टर वाले फंक्शन के अंदर होगा, colon double forward slash local host. तो यही यूआरएल होगा आपका, इसमें आपको चेंजेस नहीं करना है। Colon eight zero eight zero slash register, यानी कि स्लैश रजिस्टर ऐसे लिखेंगे। H T T P colon double forward slash local host colon eight zero eight zero slash register, इसी का आपको रिक्वेस्ट करना है डेटा इंसर्ट करने के। लेकिन जब भी डेटा इंसर्ट करना होगा तो यहाँ पर पोस्ट रिक्वेस्ट होगा, मेथड का वैल्यू पोस्ट कर देंगे, ठीक है। अब आपको डेटा देना होगा, यानी कि जो डेटा आप इंसर्ट करना चाहते हो वो डेटा देना है। तो डेटा आपका यहाँ पर है, नोटिस करिए यहाँ पर जो भी इनपुट किया जाएगा वो अभी आपने कहीं पर कलेक्ट नहीं किया है। अगर सिर्फ ये सिर्फ इसके अंदर फाइल नहीं होता, फाइल नहीं होता तो हम ऐसे फॉर्म को पूरा भेज देते। अभी क्योंकि इसके अंदर फाइल है तो उसको आपको हैंडल करना होगा, ठीक है। या तो अगर आप फाइल हैंडल नहीं करना चाहते हैं तो बहुत सारे तरीके हैं कि जो भी फाइल में अपलोड किया जाएगा उसको यहीं पर कहीं पर भी एक फोल्डर बना के उसमें मूव कर लिया जाए, ठीक है। तो वो आपको मैं तरीका नहीं बताऊंगा, बल्कि पूरा फाइल कैसे mongodb कंपास के अंदर स्टोर करना वो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस फाइल को रीड करेंगे। तो इस फाइल को रीड करने के लिए वी एस Code में आ जाओ जरा, ये जो डिज़ाइन वाला कांस्टेंट इसको ओपन करो, देखेंगे कि वो जो फाइल वाला कांस्टेंट वो इनपुट फील्ड है वो कहाँ है। ये देखिए इसके अंदर प्रोफाइल है, टाइप का वैल्यू फाइल है। इसमें जरा ऑन चेंज का यूज करो, यानी कि ऑन चेंज इवेंट का यूज करेंगे। और यहाँ पर आपको एक फंक्शन कॉल करना है, अपलोड यानी कि जो है अपलोड, अपलोड के नाम से कॉल कर लीजिए जरा। तो मैंने अपलोड के नाम से कॉल कर लीजिए या अपलोड फाइल इसके नाम से कॉल कर लीजिए, ठीक है। कॉपी करेंगे इसको, इसका डेफिनेशन ऊपर की तरफ कर देंगे। तो कहीं पर भी किया जा सकता है, ये जो डिज़ाइन वाला कांस्टेंट इसके जस्ट ऊपर यहीं पर करिए जरा, एक कांस्टेंट बनाएंगे इस तरीके से जरा हम अपलोड फाइल के नाम से। तो मैंने अपलोड फाइल इसके नाम से कांस्टेंट बनाया और यहाँ पर हम कॉल बैक देंगे, इवेंट को रिसीव कर लेंगे, यानी कि जो भी इवेंट आएगा उसको यहाँ पर हम इस तरीके से रिसीव करेंगे। कहाँ पर, इसके फंक्शन के पैरामीटर में। तो रिसीव कर लीजिए इवेंट के अंदर से लेट एक वेरिएबल बनाए जरा इस तरीके से इनपुट के नाम से यहाँ पर, और इवेंट के अंदर से टारगेट को रीड कर लेंगे, इवेंट डॉट टारगेट, इसको रीड कर लीजिए, ठीक है। तो टारगेट की स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, मैं सही से लिख देता हूँ, ये हो गया। अब अगर आपको फाइल चाहिए तो एक कांस्टेंट मैंने जरा इस तरीके से फाइल के नाम से, मैंने फाइल के नाम से कांस्टेंट बनाया, और जो इनपुट है इनपुट के अंदर से आपको यानी कि input dot files, files array को डिफाइन करना होगा, और इसके अंदर से जीरो इंडेक्स को एक्सेस करेंगे तो आपको फाइल मिल जाएगा। आप देखना चाहते हो कंसोल डॉट लॉग का करो और यहाँ पर फाइल को प्रिंट करो, जो भी फाइल आए उसको प्रिंट करो, ठीक है। इंस्पेक्ट करेंगे इस तरीके से और कंसोल में जाएंगे। नोटिस करिए कंसोल में आ जाता हूँ, यहाँ पर जो वार्निंग आ रहा है इसको हम बाद में फिक्स करेंगे, पहले इसको क्लियर कर लीजिए। और यहाँ से कोई भी फोटो चूज करें, अच्छा छोटा फोटो चूज करेंगे, बड़ा फोटो आपको नहीं डालना है। तो ये लोगों के नाम से मेरे पास एक फोटो, उसको मैंने अपलोड किया। नोटिस करिए जो फोटो आपने अपलोड किया उसका सारा डिटेल यहाँ पर आ गया, क्या साइज है, क्या नेम है, वो सब आ गया। लेकिन इस फॉर्मेट में आप डेटाबेस के अंदर स्टोर नहीं कर सकते हो डेटा। आपको डेटाबेस में स्टोर करने के लिए इसको कन्वर्ट करना होगा बाइनरी में, यानी कि इसका बाइनरी डेटा आपको चाहिए। तो बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले आपको फाइल तो मिल गया, आपको एक कांस्टेंट बनाएंगे जरा इस तरीके से एफ रीडर के नाम से। तो फाइल रीडर के नाम से जरा एक कांस्टेंट बनाइए और इसके अंदर न्यू कीवर्ड के साथ एफ रीडर एपीआई को, यानी कि जो फाइल रीडर एपीआई है उसको कॉल किया, इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। तो मैंने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया इस तरीके से। अब आपको जो है, अब ये जो एफ रीडर है इसी के अंदर से, यानी कि जो एफ रीडर है इसी के अंदर से रीड एज डेटा, यानी कि F reader dot read as data URL, ठीक है, रीड एज डेटा यूआरएल, इस फंक्शन को कॉल करेंगे। एक प्री डिफाइंड फंक्शन है और इसके अंदर आपको ये फाइल दे देना है, इस फाइल को आपको प्रोवाइड कर देना है, ठीक है। अब फिर से आपको यहाँ पर लिखना है F reader, F reader dot on load, इसमें ऑन लोड इवेंट को डिफाइन करना है इस तरीके से, और लोड होने पे इवेंट को यहाँ पर रिसीव करिए, कॉल बैक देंगे। यहाँ पर आप एक कांस्टेंट बना लो जरा इस तरीके से यूआरएल के नाम से, ऐसे मैंने यूआरएल के नाम से कांस्टेंट बनाया। और यहाँ पर क्या करूँगा मैं, जो इवेंट है उसके अंदर से टारगेट और टारगेट के अंदर से रिजल्ट को आपको रीड करना है, event dot target dot result, console dot log का करेंगे इस तरीके से। तो जो आपको यहाँ पर बाइनरी डेटा मिलेगा वो यूआरएल के मैंने कांस्टेंट में रखा है, यानी कि यूआरएल वाले कांस्टेंट में, उसी को हमने प्रिंट किया है। आ जाइए जरा यहाँ पर इंस्पेक्ट कर लेंगे एक बार, इस तरह से मैंने इंस्पेक्ट किया, कंसोल में जाएंगे, इसको क्लियर कर लेंगे जो भी यहाँ पर था। फिर से यहाँ से फाइल अपलोड करिए, तो जो कोई भी फाइल अपलोड कर सकते हैं आप। ये वाला मैंने अपलोड किया, ये देखिए ना बाइनरी डेटा आपको मिल गया। एक बाइनरी ट्रांसलेशन है, इसी को हम स्टोर करेंगे, यानी कि इसी डेटा को आपको स्टोर करना है। तो बेस 64 में ट्रांसलेटेड है, इसको हम स्टोर करेंगे डेटाबेस के अंदर। तो ये हमने यानी कि हमने फाइंड कर लिया। अब ये जो डेटा है आपको ये भी निकालना होगा, तो ये जो डेटा है इसको भी आपको निकालना है। इसके लिए क्या करना है आपको।
यहाँ पर अभी हम फिर से आएंगे, इसको मिनिमाइज कर दिए थोड़ी देर के लिए। ऊपर की तरफ आ जाओ टॉप में, ये जो रजिस्टर वाला कांस्टेंट इसके ऊपर यहाँ पर आ जाओ, एक कांस्टेंट बना लो जरा इस तरीके से साइन अप फॉर्म के नाम से। तो साइन अप फॉर्म यानी कि आप एक काम करो डेटा के नाम से या रजिस्टर डेटा के नाम से बना लो। तो मैंने रजिस्टर ऐसे बनाया, रजिस्टर डेटा इसके नाम से कांस्टेंट बनाया। इसमें एक जेसन ऑब्जेक्ट असाइन करेंगे। और हाँ, यहाँ पर, यहाँ पर आप क्या-क्या डेटा वो देखिए जरा। सबसे पहले नेम है, ईमेल है, मोबाइल है, पासवर्ड है और प्रोफाइल है, ठीक है। तो यहाँ पर नेम के नाम से प्रॉपर्टी बनाना है, इसका वैल्यू एम्प्टी रखना है। उसके बाद ईमेल के नाम से प्रॉपर्टी बनाना है, ईमेल का वैल्यू भी एम्प्टी रखना है। और पासवर्ड के नाम से प्रॉपर्टी बनाना है, पासवर्ड का वैल्यू भी एम्प्टी रखना है। उसके बाद आपको मोबाइल के नाम से प्रॉपर्टी बनाना और मोबाइल का वैल्यू भी एम्प्टी रखना है। इसी तरीके से कॉमा देंगे और अगला क्या बचा, प्रोफाइल, ठीक है। तो प्रोफाइल के नाम से कोई प्रॉपर्टी बनाओ और इसका वैल्यू भी एम्प्टी रखो। तो प्रोफाइल के नाम से हमने प्रॉपर्टी बनाया, इसका वैल्यू एम्प्टी रखेंगे, सभी को एम्प्टी रखेंगे यहाँ पर, ठीक है। अब ये जो रजिस्टर डेटा है इसके लिए आपको स्टेट हैंडल करना है, इसलिए मिनिमाइज करो इसको। यहीं पर आ जाओ, एक कांस्टेंट बनाओ जरा इस तरीके से इनपुट के नाम से, क्यों, क्यों, क्योंकि स्टेट हैंडल करना, और सेट इनपुट के नाम से दूसरा constant, input set input equal to का सिंबल लेंगे और यहाँ पर आपको डिफाइन करना है इस तरीके से। यूज स्टेट वाले हुक करेंगे, यूज स्टेट वाले हुक का यूज करेंगे और इसके अंदर ये जो कांस्टेंट है आपका रजिस्टर डेटा, इसको यहाँ पर दे दो। मैंने यहाँ पर दे दिया। अब क्या होगा, यानी कि यहाँ पर इसके अंदर ये जो ऑब्जेक्ट था, ये वाला ऑब्जेक्ट जो है, ये वाला पूरा ऑब्जेक्ट वो कहाँ है, इनपुट के अंदर है, इस वाले इनपुट के अंदर, क्योंकि हमें इसके लिए स्टेट हैंडल करना था, बस इसीलिए हमने इसको डिफाइन किया, ठीक है। अब इस इनपुट के अंदर है। अब आ जाओ जरा नीचे की तरफ, जहाँ पर आपका सारा फील्ड बना हुआ है। तो फील्ड आपका यहाँ पर डिजाइन वाले कांस्टेंट के अंदर होगा, फॉर्म के अंदर। ये रहा आपका फॉर्म, ठीक है। पहला इनपुट फील्ड आपका ये है जिसमें नेम है। तो सबसे पहले इसमें नेम कीवर्ड का वैल्यू लगा दो। नेम कीवर्ड का वैल्यू आपको क्या रखना है, नेम ही रखना है। उसके बाद आपको वैल्यू कीवर्ड का यूज करना है, यानी कि वैल्यू का यूज करना है, और इनपुट के अंदर से, यानी कि जो इनपुट है उसके अंदर से नेम वाली प्रॉपर्टी को रीड कर लेना है, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद आपको ऑन चेंज इवेंट का यूज करना है, इसके अंदर ऑन चेंज इवेंट का यूज करेंगे और एक फंक्शन कॉल करेंगे यहाँ पर अपडेट वैल्यू के नाम से, अपडेट वैल्यू। अभी हमने इसका डेफिनेशन नहीं किया है, हम डेफिनेशन करेंगे इसका। यहाँ से लेकर के यहाँ तक कॉपी कर लो, इसको हम सभी में डिफाइन करेंगे, यानी कि सभी में। तो ये आपका ईमेल वाला है, इसमें भी डिफाइन करो इस तरीके से। नेम का वैल्यू ईमेल कर देना है आपको इस तरीके से, और इनपुट के अंदर से ईमेल को रीड करना है, और यहाँ पर ऑन चेंज का वैल्यू सेम रहेगा, अपडेट वैल्यू, ठीक है। पासवर्ड वाले, ये मोबाइल वाला है, इसके अंदर भी आपको यहाँ पर पेस्ट करना है। नेम का वैल्यू आपको मोबाइल रखना है इस तरीके से। इनपुट के अंदर से मोबाइल को रीड करना है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपडेट वैल्यू ऐसे ही रहने देना है, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है पासवर्ड वाले में। पासवर्ड वाले में भी आप कंट्रोल भी करिए। नेम का वैल्यू आप इस तरीके से पासवर्ड कर दीजिए, ठीक है। इनपुट का वैल्यू आप पासवर्ड कर दीजिए यहाँ पर इस तरीके से, यानी कि इनपुट डॉट पासवर्ड हो जाएगा, ठीक है। और ऑन चेंज में अपडेट वैल्यू बस ऐसे ही रहेगा। और इस प्रोफाइल वाले में कुछ नहीं करेंगे, प्रोफाइल वाले में आपको कुछ नहीं करना है। तो अभी हमने क्या किया, अभी हमने किया क्या है वो समझ लेंगे जरा इसको। अच्छा, इसका आपको डेफिनेशन करना होगा अपडेट वैल्यू का। तो ऊपर की तरफ आ जाओ जरा, इसका डेफिनेशन करेंगे, हम कहीं पर भी कर सकते हैं इसका डेफिनेशन। तो ये रहा अपलोड फाइल वाला कांस्टेंट जो आपका, इसके जस्ट ऊपर कर दो।
तो एक कांस्टेंट बना लेता है जरा इस तरीके से, इसी के नाम से बनाएंगे अपडेट वैल्यू के नाम से। इवेंट को यहाँ पर भी रिसीव करेंगे आप, कॉल बैक दे दीजिए इस तरीके से। अब इसका डिफिनेशन हो गया। अब आप एक कांस्टेंट और बनाओ इस तरीके से इनपुट के नाम से, पहले इनपुट के नाम से बनाएंगे, उसके बाद आपको डिफाइन करना है event dot target, event dot target. आप रीड कर लीजिए इस तरीके से टारगेट को, यानी कि इसमें सारा इनपुट फील्ड आएगा। कौन सा इनपुट फील्ड आएगा, जिसमें आप इनपुट करना शुरू करेंगे, यानी कि जिसमें भी आप इनपुट करेंगे वही इनपुट फील्ड आएगा। जैसे अगर आप इसमें इनपुट कर रहे हो तो ये इनपुट फील्ड जाएगा, ठीक है, इसमें इनपुट करेंगे तो ये इनपुट फील्ड जाएगा। यहाँ पर एक कांस्टेंट और बना लो जरा इस तरीके से की के नाम से, की के नाम से बनाएंगे और यहाँ पर आपको डिफाइन करना है कि इनपुट के अंदर से नेम प्रॉपर्टी को रीड करना है, इनपुट डॉट नेम। अब जिसमें इनपुट करेंगे उसके नेम प्रॉपर्टी का वैल्यू निकलेगा और इसमें चला जाएगा की में। तो जो नेम प्रॉपर्टी का वैल्यू रखा है आपने वो यहाँ पर भी है, यानी कि इस वाले ऑब्जेक्ट में सेम है, यानी कि नेम है, name property value name, email का ईमेल, पासवर्ड का पासवर्ड और मोबाइल का मोबाइल, प्रोफाइल का प्रोफाइल है, ठीक है। तो अभी हमें इस पे काम करना है। नीचे की तरफ आ जाओ, हमें इसको अपडेट करना है। जैसे जैसे इनपुट होगा यहाँ पर डेटा अपडेट होना चाहिए इसके अंदर, ठीक है। तो अभी होगा क्या, नोटिस करिए, <clears throat> अगर आपने डायरेक्ट सपोज करो हम यहाँ पर आ जाते हैं और यहाँ पर नीचे की तरफ आ जाओ, ये जो फॉर्म है आपका, फॉर्म के नीचे आ जाओ, ये जो बटन होगा इसके जस्ट नीचे, बटन के नीचे आपको करना क्या है, टेम्पलेट लिटिल का सिंबल देना है, जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई का यूज करिए, जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई का यूज करिए और यहाँ पर जो इनपुट वाला कांस्टेंट है उसको प्रिंट करिए जरा। इनपुट को हमने प्रिंट कर दिया, नोटिस करिए यहाँ पर वो दिखेगा, देखिए नेम में कुछ नहीं है अभी, ईमेल में भी कुछ नहीं, पासवर्ड में कुछ नहीं। तो जैसे जैसे हम टाइप करें इसमें अपडेट होना चाहिए। इसके लिए ऊपर की तरफ आ जाओ फिर से इसी फंक्शन के अंदर। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, पहले तो वैल्यू भी निकाल लीजिए, एक कांस्टेंट बनाएंगे जरा वैल्यू के नाम से, वैल्यू के नाम से हमने कांस्टेंट बनाया और जो इनपुट है उसके अंदर से डॉट वैल्यू को रीड कर लेंगे, तो इसमें सारा वैल्यू आ जाएगा। कौन सा वैल्यू आएगा, जिसमें आप इनपुट करेंगे, ठीक है। सेट इनपुट, यहाँ से रिटर्न करेंगे, रिटर्न कीवर्ड करिए और सेट इनपुट को रिटर्न करिए। तो सेट इनपुट जो है उसको कॉल करिए। इसके अंदर आपको पहले तो ओल्ड, अच्छा अगर आपने डायरेक्ट अपडेट किया तो प्रॉब्लम क्या होगा कि जैसे जैसे आप टाइप करेंगे वो चला जाएगा। अभी मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर जेसन का सिंबल दो, ठीक है, जेसन का सिंबल देंगे सेट इनपुट के अंदर और आपको अपडेट करना है। तो अगर आपने ऐसे लिखा की, की का मतलब क्या होगा कि, और यहाँ पर आप ऐसे लिखिए जरा, इसका वैल्यू, की का वैल्यू वैल्यू बना दीजिए, ठीक है। तो होगा क्या, जैसे जैसे आप इनपुट करेंगे उसमें रिटर्न होगा और की के नाम से प्रॉपर्टी बन जाएगा। नोटिस करिए यहाँ पर आपको एक बार रिलोड करिए, यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे। अब हम अगर इसमें इनपुट करें तो होगा क्या, देखिए की के नाम से प्रॉपर्टी बना। मैं चाहता हूँ की के नाम से प्रॉपर्टी ना बने, जिसमें इनपुट हो रहा उसी के नाम से प्रॉपर्टी बने। और देखिए प्रीवियस डेटा सारा चला गया, इसलिए हमें प्रीवियस डेटा को भी रोक के रखना होगा। तो इस तरीके से इसका डेफिनेशन नहीं करेंगे, रिटर्न करेंगे, लेकिन इसके अंदर एक कॉल बैक देंगे, इस तरीके से कॉल बैक दीजिए। और यहाँ पर आपको ओल्ड डेटा को रिसीव करना है, यानी कि जो प्रीवियस डेटा है उसको भी रोक के रखना होगा। ओल्ड डेटा के नाम से मैंने कांस्टेंट बनाया, फिर से इसके अंदर आ जाओ, रिटर्न कीवर्ड यूज करेंगे और यहाँ पर आपको जेसन रिटर्न करना है। पहले तो स्प्रेड ऑपरेटर के साथ आपको ओल्ड डेटा को रिटर्न कर देना है, यानी कि जो ओल्ड डेटा है उसको स्प्रेड ऑपरेटर के साथ आपको रिटर्न करना है। तो ओल्ड डेटा को मैंने ऐसे रिटर्न कर दिया, ये वाला कांस्टेंट, ठीक है। कॉमा से सेपरेट करेंगे, की के नाम से प्रॉपर्टी, की में क्या है, की में जिसमें इनपुट करेंगे उसके नेम कीवर्ड का वैल्यू है, इसलिए यहाँ पर की लिखेंगे और इसमें वैल्यू डिफाइन करेंगे। तो अभी क्या होगा, जैसे जैसे आप इनपुट करेंगे की के नाम से प्रॉपर्टी बनेगा और वैल्यू उसमें चला जाएगा, लेकिन हमें की के नाम से प्रॉपर्टी नहीं बनाना है। अभी समझ समझते हैं इसको। यहाँ पर ये जरा एक बार रिलोड कर लेंगे, इस पर क्लिक करना। देखिए अगर हम नेम में इनपुट करें तो देखिए की के नाम से प्रॉपर्टी बना और उसमें नेम में जाने लगा जो भी आपने इनपुट किया, ठीक है। होगा क्या, की के नाम से प्रॉपर्टी बनेगा, लेकिन हमें की के नाम से प्रॉपर्टी नहीं बनाना है, हमें प्रॉपर्टी जो इसमें असाइन है उसी के नाम से बनाना है ताकि इसमें डेटा अपडेट हो। तो इस चीज़ को आपको एरे से ब्लॉक करेंगे, यानी कि एरे के अंदर रखेंगे की को। तो किसी भी प्रॉपर्टी का नाम अगर किसी वेरिएबल के अंदर आ रहा है तो उस वेरिएबल को आपको एरे से घेर देना है, यानी कि एरे के अंदर रखना है, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे जैसे आप इनपुट करेंगे वैसे वैसे वहाँ पर डेटा अपडेट होगा। यानी कि अगर नेम में आप इनपुट कर रहे हैं तो देखिए नेम में डेटा अपडेट हो रहा है, अगर हम ईमेल में इनपुट करें तो ईमेल में डेटा अपडेट होगा। इसी तरीके से पासवर्ड में इनपुट करेंगे तो पासवर्ड में, और हाँ मोबाइल में अगर हम यानी कि पासवर्ड में इनपुट करें तो पासवर्ड में डेटा, तो अब प्रोफाइल में कैसे डेटा अपडेट होगा, यहाँ पर ऑन चेंज करेंगे तो प्रोफाइल में डेटा अपडेट नहीं होगा। अगर आप चाहें तो प्रोफाइल में भी डेटा अपडेट हो तो नीचे की तरफ आ जाओ, जो प्रोफाइल वाला है अपलोड वाला ये रहा, इसके अंदर आ जाओ। इसके जस्ट नीचे आपको अब इसके अंदर से यानी कि ये जो आपका कांस्टेंट है रजिस्टर डेटा, इसके अंदर से डायरेक्ट प्रोफाइल को रीड करेंगे और इसके अंदर वैल्यू को असाइन करते हो, रजिस्टर डेटा डॉट प्रोफाइल ऐसे रीड करो और इसके अंदर डायरेक्ट यूआरएल को असाइन कर दो, यानी कि जो यूआरएल वाला कांस्टेंट है यहाँ पर, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे आप ऑन चेंज करेंगे प्रोफाइल में भी डेटा चला जाएगा। यहाँ से ऑन चेंज करिए जरा इस तरीके से, मैं यहाँ पर ओपन, ओपन करता हूँ, नोटिस करिए नहीं गया, एक बार रिलोड करिए जरा, पहले रिलोड कर लेंगे उसके बाद इंसर्ट यानी कि डेटा अपडेट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आएंगे, मैंने यहाँ पर डेटा डाला इस तरीके से, यहाँ पर भी डेटा डाल देता हूँ, यहाँ पर भी डेटा डाल देता हूँ और प्रोफाइल चूज़ करूँगा। ये वाला मैंने चूज़ किया, बट देखिए देखिए अपडेट नहीं हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो अपडेट नहीं हो रहा तो आपको करना क्या है, ऐसे डायरेक्ट अपडेट नहीं करना है, कंट्रोल इसको हटा दीजिए जरा, रिटर्न कीवर्ड का यूज करेंगे इस तरीके से और सेट प्रोफाइल यानी कि जो सेट इनपुट है इसको कॉल करेंगे। यहाँ पर भी आपको डेफिनेशन करना होगा, ओल्ड डेटा को रिसीव कर लेंगे, यानी कि जो भी ओल्ड डेटा है उसको रिसीव कर लीजिए, कॉल बैक देंगे और फिर से रिटर्न कीवर्ड का यूज करेंगे इस तरीके से। और यहाँ पर आपको आप चाहें तो प्रोफाइल के नाम से प्रॉपर्टी बनाओ, यहाँ पर इस प्रोफाइल के नाम से ही बनाएंगे और यहाँ पर आपको यूआरएल को दे देना है। तो अब ये ऐसे अपडेट हो जाएगा, ठीक है। आइए जरा टेस्टिंग कर लेते हैं इस चीज़ की। अब मैं यहाँ पर ऑन चेंज करूँगा तो ये अपडेट होना चाहिए। नोटिस करिए मैंने ऑन चेंज किया, एक बार रिलोड करेंगे पहले, उसके बाद देखेंगे। तो मैंने रिलोड कर लिया, यहाँ पर मैं इनपुट करता हूँ नेम, ईमेल, मोबाइल और यहाँ पर मैंने पासवर्ड इनपुट किया और यहाँ से मैं फोटो चूज़ कर लेता हूँ। तो कोई ये वाला फोटो मैं चूज़ करूँगा छोटा, तो आप फिलहाल छोटा फोटो ही चूज़ करेंगे। ओपन करेंगे इस तरीके से, नोटिस करिए इसमें यूआरएल भी आ गया, यानी कि जो आपका यूआरएल था वो भी उसके अंदर आ गया, ठीक है। अभी आपको डेटा मिल गया। अब ये सारा डेटा आपका इंसर्ट होना चाहिए। अच्छा, लेकिन प्रोफाइल के नाम से जो प्रॉपर्टी बना उसके अंदर हमने शायद ओल्ड डेटा या ओल्ड डेटा हमने रिसीव किया, लेकिन देखिए सारा डेटा चला गया, प्रीवियस डेटा जो था, नेम कीवर्ड का वैल्यू सब कुछ चला गया, सिर्फ प्रोफाइल बचा। तो इसीलिए आपको स्प्रेड ऑपरेटर के साथ यहाँ पर भी आपको ओल्ड डेटा को डिफाइन कर देना ताकि जो प्रीवियस डेटा वो भी रुका रहे, ठीक है। अब हम फिर से एक बार टेस्टिंग करेंगे, उसके बाद ही आगे काम करेंगे। मैंने रिलोड किया इस तरीके से, इस पर क्लिक करेंगे, नेम असाइन करेंगे, ईमेल असाइन करेंगे, मोबाइल असाइन करेंगे, पासवर्ड असाइन करेंगे और यहाँ से हम चूज, चूज करेंगे फोटो। तो ये वाला फोटो मैंने चूज़ किया, यानी कि जो छोटा वाला फोटो मैंने ओपन किया इस तरीके से। नोटिस करिए यहाँ पर सारा डेटा है, ईमेल भी है, मोबाइल भी है, प्रोफाइल भी है और सब कुछ है यहाँ पर, ठीक है। अब यही डेटा आपको इंसर्ट करना है डेटाबेस के अंदर।
तो पहले तो इसको हटा दीजिए जो प्रिंट हो रहा है, नीचे की तरफ आ जाओ, ये आपने यहाँ पर प्रिंट किया था, इसको हटा दो जरा, इस तरीके से मैंने हटाया। <clears throat> ऊपर की तरफ आओ, <clears throat> यहाँ पर आपको काम करना है, रजिस्टर के नाम से कांस्टेंट होगा आपके पास। ये देखिए आपने मेथड का वैल्यू पोस्ट दिया था, यूआरएल दिया था, कॉमा लगा के जरा डेटा के नाम से प्रॉपर्टी सेट करो और यहाँ पर ये जो इनपुट वाला कांस्टेंट है इसको आपको असाइन करना है, क्योंकि इसी के अंदर सारा डेटा है, तो इनपुट को आप असाइन कर दीजिए। अब जो इंसर्ट हुआ कि नहीं हुआ वो आपको पता चल जाएगा, जो भी रिस्पॉन्स आएगा वो यहाँ पर आता है, इसलिए अब डायरेक्ट रिस्पॉन्स यहाँ पर आप नहीं प्रिंट कर सकते हो। अगर आपने डायरेक्ट इस रिस्पॉन्स को यहाँ पर प्रिंट किया तो प्रॉब्लम क्या होगा कि पेज लोड होते ही ये प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। इसके लिए भी हमें काम करना होगा। पहले हम देख लेते हैं कि इंसर्ट होता है कि नहीं। एक बार रिलोड कर लीजिए, mongodb कंपास ओपन कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर जाइए जरा डेटा इंसर्ट करिए, मैंने यहाँ से ईमेल डाला, ये डाला, यहाँ पर ये डालेंगे, पासवर्ड डाल देंगे और यहाँ से फोटो चूज करेंगे। तो फोटो फिलहाल छोटा ही चूज करेंगे आप, ज़्यादा बड़ा फोटो नहीं चूज करेंगे, ठीक है। रजिस्टर पे क्लिक करिए, एक बार कंपास में जाएंगे, यहाँ पर रिलोड करिए, इसको रिलोड करेंगे, देखिए रजिस्टर के नाम से डेटाबेस बनेगा और इसके अंदर जाके देखेंगे तो जो अभी आपने डेटा इंसर्ट किया वो डेटा आपको यहाँ पर दिख जाएगा, ये देखिए ना। लेकिन डेटा इंसर्ट हुआ हमें पता नहीं चला डेटा इंसर्ट हुआ कि नहीं हुआ, हमें रिस्पॉन्स जो मिला वो इसके अंदर मिलेगा, तो इसको आप डायरेक्ट नहीं लिख सकते हो, उसके लिए आपको स्टेट हैंडल करना होगा। सॉरी, इसको अगर आप चाहते हो कि इसमें कुछ आया है तो प्रिंट हो, उसके लिए क्या करेंगे हम यूज इफेक्ट को सबसे पहले इंपोर्ट कर लेंगे। तो कॉमा दीजिए यहाँ पर, यूज इफेक्ट को आप इंपोर्ट करिए इस तरीके से। डायरेक्ट हम अगर प्रिंट करेंगे तो अनडिफाइंड प्रिंट होगा, इसलिए हम इसको चेक करेंगे कि यूज इफेक्ट एक ऐसा माध्यम है जिसके थ्रू आप चेक कर पाओगे कि इसमें अगर कुछ आया है तो हम इसको प्रिंट करें, ठीक है। इसी के जस्ट नीचे आ जाओ, इसी के जस्ट नीचे एक कांस्टेंट बना लो जरा इस तरीके से। कांस्टेंट बनाने की आवश्यकता नहीं है, डायरेक्ट यूज इफेक्ट को आप कॉल कर सकते हो इस तरीके से। यूज इफेक्ट को मैंने कॉल किया, इसके अंदर कॉल बैक का डेफिनेशन करेंगे क्योंकि हमारे द्वारा चलना चाहिए, और यहाँ पर कॉमा देके एरे का सिंबल देंगे और इस एरे के अंदर आपको डिफाइन करना, इन तीनों को डिफाइन करनी। अगर इन तीनों में कुछ डेटा आया है तो इसके अंदर का Code चलना चाहिए। तो एरे के अंदर मैंने तीनों को रखा है। अब इसमें जो कोई भी नया डेटा आएगा तो इसके अंदर का जो भी Code होगा वो एग्जीक्यूट करेंगे, यानी कि यहाँ पर जो भी Code लिखेंगे वो एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। इसमें जब भी कोई डेटा आएगा तो मैं चाहता हूँ जब रिक्वेस्ट हो तब डेटा आए। अगर आपने डायरेक्ट यहाँ पर अलर्ट लिखा तो अभी क्या होगा, पेज लोड होते ही अलर्ट हो जाएगा। देखिए पेज लोड होते ही यहाँ पर अलर्ट हो गया, लेकिन मैं चाहता हूँ जब रिक्वेस्ट करूँ, मैं जब यहाँ पर रजिस्टर पे क्लिक करूँ तब डेटा यानी कि अलर्ट आना चाहिए। इसके लिए आपको कंडीशन चेक करना होगा। ऐसे चेक करिए जरा, इफ रिक्वेस्ट, अभी रिक्वेस्ट में क्या है, नल है। पेज लोड होते रिक्वेस्ट में क्या है, नल है। ये देखिए रिक्वेस्ट में क्या है, नल है, ठीक है। यहाँ पर तो अब कोई भी अगर आप यहाँ पर अलर्ट लिखेंगे तो अब क्या होगा, जब तक इसमें कोई डेटा अपडेट नहीं होगा रिक्वेस्ट के अंदर, यहाँ पर अलर्ट नहीं आएगा। अब पेज लोड होते ही अलर्ट नहीं आएगा, नोटिस करिए अब कोई अलर्ट नहीं आएगा जब तक हम रजिस्टर पे नहीं क्लिक करेंगे, ठीक है। अभी हम थोड़ी देर में काम करेंगे। अब ये भी चेक करिए जरा, क्या अब यहाँ पर एक कंडीशन और लगाइए, इफ एच टी रिस्पॉन्स, अगर एच टी रिस्पॉन्स के अंदर कुछ आया है, पहले तो रिस्पॉन्स को चेक कर लीजिए इस तरीके से। अगर एच टी रिस्पॉन्स के अंदर कुछ आया तो यहाँ पर काम करेंगे, ऐसे लिखिए जरा अलर्ट इस तरीके से, और यहाँ पर लिख देंगे हम डेटा इंसर्टेड, ऐसे लिखिए जरा मैसेज में लिखेंगे डेटा।
इंसर्टेड, मैंने ऐसे डिफाइन किया। उसके बाद अच्छा इसको कंसोल भी कर दीजिए, तो यहीं पर कंसोल डॉट लॉग का यूज करेंगे और यहाँ पर आपको एच टी टी पी रिस्पॉन्स को कंसोल कर देना है। तो जो एच टी टी पी रिस्पॉन्स उसको कंसोल कर दिए, टर्मिनेट करेंगे। इसी लाइन को जरा कॉपी कर लीजिए इस तरीके से, इसके जस्ट नीचे पेस्ट करेंगे और यहाँ पर एच टी टी पी एरर को आपको चेक करना है। फिर से दोबारा H T T P error, else नहीं लगाएंगे, एच टी टी पी एरर को चेक करिए। कंसोल डॉट लॉग में एच टी टी पी एरर को डिफाइन करेंगे और यहाँ पर लिखिए डेटा नॉट इंसर्टेड। तो ये सब देखने के लिए है, यहाँ पर हम स्वीट अलर्ट वगैरह का यूज़ करेंगे थोड़ी देर में, फिलहाल आप ऐसे दीजिए। आइए जरा यहाँ पर एक बार रिलोड करेंगे, ठीक है, मैंने रिलोड किया और यहाँ पर आप इस पर क्लिक करिए, इंस्पेक्ट कर लीजिए जरा, इंस्पेक्ट कर लेंगे, कंसोल में चले जाएंगे, इसमें जो भी होगा क्लियर कर लेंगे। यहाँ पर आप डेटा फीड करिए, तो मैंने नेम डाल दिया, ईमेल में कुछ नया ईमेल डालेंगे, मोबाइल नंबर डाल दीजिए इस तरीके से, पासवर्ड डाल देंगे। उसके बाद आप फोटो चूज़ कर लीजिए, तो फोटो मैंने वही वाला चूज़ किया जो लोगो वाला है, ठीक है, यहाँ पर है, ओपन कर लेंगे। छोटा ही फोटो चूज़ करेंगे, ज़्यादा बड़ा फोटो नहीं चूज़ करेंगे। रजिस्टर पे क्लिक करिए, नोटिस करिए मैंने रजिस्टर पे क्लिक कर दिया है, ठीक है। ये देखिए अलर्ट में आया डेटा इंसर्टेड, और यहाँ पर देखिए इस रजिस्टर का वैल्यू ट्रू आया और मैसेज का वैल्यू आ गया डेटा इंसर्टेड, ठीक है। यहाँ पर और कौन सा डेटा आपने इंसर्ट किया वो भी आपको यहाँ पर पता चल रहा है, ठीक है। अगर हम दोबारा इसको क्लियर करें और यही सेम डेटा दोबारा इंसर्ट करें तो देखते हैं क्या होता है। मैंने फिर से रजिस्टर पे क्लिक किया है, ठीक है, देखते हैं, देखिए डेटा इंसर्टेड में से आया, अच्छा डेटा नॉट इंसर्टेड में से आया, ठीक है, डेटा नॉट इंसर्टेड में से आया, बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पर एरर हुआ, ठीक है। तो अगर आप mongodb कंपास को जाके देखेंगे, एक बार रिलोड करिए तो यहाँ पर एक ही डेटा आया, हमने जबकि तीन बार रजिस्टर किया है तो दो ही डेटा आया, दो बार रजिस्टर हुआ, एक बार ये रजिस्टर नहीं हुआ, इसका मतलब कुछ एरर आया है। तो एरर आपका तब आएगा, अब यहाँ पर देखिए क्या आ रहा है, अगर आपको एग्जैक्ट एरर चाहिए तो ये जो रिस्पॉन्स है इसको ओपन करिए, इसके अंदर से डेटा रीड करेंगे तो डेटा के अंदर पता, पता चलेगा इस रजिस्टर का वैल्यू फॉल्स और मैसेज का वैल्यू आ गया डुप्लीकेट ईमेल, ठीक है। तो हमें ये चीज़ नहीं प्रिंट करना है, इतना बड़ा रिस्पॉन्स नहीं प्रिंट करना है। तो इसके लिए आप यहाँ पर आ जाओ, ये जो यूज एच टी टी पी इसके अंदर आ जाओ, आपने इसके अंदर से कुछ रिटर्न किया था ajax के अंदर से, ajax के अंदर आ जाओ, ये देखिए एरर आपने डायरेक्ट रिटर्न किया था यहाँ पर, आप इसके अंदर से डायरेक्ट रिस्पॉन्स को रिटर्न करो, यानी कि इसके अंदर से हम डायरेक्ट रिस्पॉन्स को रिटर्न करेंगे, ठीक है। अब आइए जरा यहाँ पर रिलोड करेंगे, देखिए यानी कि अभी ये अच्छा ये पेज लोड होते क्यों आ गया, एक बार रिलोड करिए इस तरीके से, यहाँ पर आएंगे इस तरीके से और यहाँ पर नया डेटा कुछ इंसर्ट करेंगे, एक बार रिलोड कर लीजिए इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर हमने नया डेटा इंसर्ट किया, चलिए डेटा इंसर्ट, वही सेम डेटा मैं इंसर्ट कर रहा हूँ, दोबारा देखता हूँ डेटा इंसर्ट होता है कि नहीं। यहाँ पर जाएंगे, इसको ओपन कर लेंगे और रजिस्टर पे क्लिक करेंगे, देखिए डेटा नॉट इंसर्टेड में से आया। इंस्पेक्ट करके अगर आप कंसोल में अब जाओगे तो आपको दूसरे तरीके का ऑब्जेक्ट मिलेगा। इस तरीके का ऑब्जेक्ट है, इसके अंदर से अगर हम डेटा रीड करें और डेटा के अंदर से मैसेज रीड कर लें तो हमें पता चल जाएगा एग्जैक्ट रीजन क्या है, जो है डेटा नहीं इंसर्ट होने का, ठीक है। तो ये चीज़ हमें स्वीट अलर्ट के अंदर प्रेजेंट करना है, इसलिए अब हम स्वीट अलर्ट का यूज करेंगे, ठीक है। तो स्वीट अलर्ट को यूज करने के लिए यहाँ पर आ जाओ, जरा ऐसे लिखो, यहाँ पर।
स्वीट अलर्ट, स्वीट अलर्ट ऐसे लिख देंगे और यहाँ पर लिखेंगे रिएक्ट bootstrap, तो रिएक्ट हाइफन bootstrap ये भी आपको साथ में लिखना है। फर्स्ट वाली जो लिंक दिखेगी N P M J S dot com की, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको एन पी एम दिखेगा स्वीट अलर्ट का, यानी कि इस पर क्लिक करने के बाद ये देखिए एन पी एम दिखा, इस पर क्लिक करिए, इसको कॉपी कर लेंगे और अपने project में आ जाएंगे जो आपका project है, इसको कंट्रोल सी करेंगे, कंपाइलेशन रोक देंगे। एपीआई में कुछ नहीं करेंगे, एपीआई वाला वैसे ही चलने देंगे, ये एपीआई आपका चल रहा है, ठीक है। इसमें आ जाओ, कंपाइलेशन को मैंने क्लोज कर दिया और सीएलएस कर लेंगे, राइट क्लिक करके इंटर प्रेस कर देंगे तो जो स्वीट अलर्ट है वो आपका इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अगर आपको कमांड नहीं मिल रहा है गूगल पे तो आप यहाँ से देख के कमांड लिख देंगे N P M I react bootstrap hyphen sweet alert, यहाँ से देख के कमांड लिखेंगे आप, इंस्टॉल हो जाएगा आपका भी, ठीक है। तो ऐसे ही सेम कमांड आपको लिखना है। अगर सेम कमांड आपको नहीं मिल रहा है ढूंढने पे गूगल में तो आप जो है देख के लिखेंगे यहाँ से, ठीक है। एक बार ये इंस्टॉल हो जाए उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर एन पी एम स्टार्ट कर देना है, इस तरीके से एन पी एम स्टार्ट कर देंगे। दोबारा अगर इंस्टॉल हो गया यानी कि स्वीट अलर्ट इंस्टॉल हो गया तो आपको एन पी एम स्टार्ट कर देना ताकि ये दोबारा रन हो जाए। इंटर प्रेस कर देंगे इस तरीके। देखिए दोबारा ब्राउजर में रन हो, रन हो गया। अब आ जाओ यहाँ पर और ऊपर की तरफ सबसे पहले इंपोर्ट कर लो स्वीट अलर्ट को, तो यही, अ, इसके अंदर नहीं इंपोर्ट करेंगे, इसके अंदर इंपोर्ट करना है registration dot J S, register dot J S X के अंदर इंपोर्ट कीवर्ड का यूज करिए इस तरीके से। और यहाँ पर स्वीट अलर्ट वाले कंपोनेंट को आपको इंपोर्ट करना है, तो स्वीट अलर्ट को हमने इंपोर्ट कर लिया फ्रॉम स्वीट अलर्ट, इस तरीके से इंपोर्ट किया। जैसे काम कर रहा हूँ वैसे आपको काम करना है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर, ठीक है, कहीं पर भी आप कांस्टेंट बना लेंगे तो ये जो यूज इफेक्ट है इसके जस्ट नीचे ही मैं कांस्टेंट बना लेता हूँ। यहाँ पर एक कंडीशन पास करूंगा, सॉरी एक कांस्टेंट बनाइए जरा इस तरीके से, अलर्ट के नाम से बनाइए, अलर्ट के नाम से मैंने कांस्टेंट बनाया इस तरीके से, कॉल बैक देंगे, इसके अंदर एक कांस्टेंट और बनाएंगे जरा इस तरीके से ए के नाम से, और ए के ए में आपको पैरेंथेसिस को असाइन करना है और रिटर्न कर देना है ए को, तो रिटर्न के वर्ड का यूज करेंगे और यहाँ पर ए को रिटर्न कर देंगे, ठीक है। टर्मिनेट कर दीजिए, इसके अंदर आ जाओ, फ्रेगमेंट को स्टार्ट करो और फ्रेगमेंट के अंदर आपको स्वीट अलर्ट को डिफाइन करना है, यानी कि जो स्वीट अलर्ट वाला कंपोनेंट आपने इंपोर्ट किया है उसको यहाँ पर डिफाइन करिए, ऐसे क्लोज कर देंगे। और फिलहाल देखने के यहाँ पर मैसेज लिखिए जरा साइन अप सक्सेस, ऐसे मैंने लिख दिया साइन अप सक्सेस, ठीक है। पेज लोड होते ही ये दिखना चाहिए, कॉपी करेंगे इसको, नीचे की तरफ आ जाओ, कहीं पर भी आप ये जैसे ये कंटेनर है इसके जस्ट ऊपर अलर्ट वाले कंपोनेंट को यूज कर लो, यानी कि जो अलर्ट वाला आपका कंपोनेंट है इसको ऐसे क्लोज कर दो, तो पेज लोड होते ही ये स्वीट अलर्ट आपको दिखेगा, ये देखिए ना इस तरीके से दिखा, ठीक है। यहाँ पर साइन अप सक्सेस मैसेज आया, इसमें जो है यानी कि ये ऐसे ही दिखना चाहिए, लेकिन ओके पे इसके लिए हम स्टेट वगैरह हैंडल करेंगे, क्या मैसेज है वो सब डिफाइन करेंगे। अच्छा, इसमें जो है अगर आपको डिजाइन करना चाहते हो इसको तो यहाँ पर आ जाओ फिर से अलर्ट वाले में, इसके अंदर आ जाएंगे, इसके अंदर प्रॉपर्टी सेट करना है कुछ, तो टाइटल का वैल्यू आप डिफाइन करिए, क्या टाइटल रखना है, तो मैं डिफाइन कर देता हूँ गुड जॉब, टाइटल का वैल्यू मैंने डिफाइन कर दिया गुड जॉब, ठीक है, ये मैंने डिफाइन कर दिया। उसके बाद आप यहाँ पर कौन, अ, जो है दूसरा प्रॉपर्टी सेट करते हैं सक्सेस के नाम से अगर, तो एक आइकन आता है, नोटिस करिए इस तरीके से आपका ये डिजाइन हो गया है ना सक्सेस। तो हमें इसी तरीके से डिजाइन रखना है फिलहाल। ओके पे क्लिक करने पे ये कट होना चाहिए, तो उसके लिए हम स्टेट वगैरह हैंडल करेंगे। तो फिलहाल ऊपर की तरफ आ जाओ, इसके लिए स्टेट हैंडल करना है, तो एक कांस्टेंट बनाओ जरा इस तरीके से।
यहाँ पर आपको कौन से बनाना है, स्वीट अलर्ट के नाम से। पहला तो स्वीट अलर्ट के नाम से बना लो, कॉमा लगा के सेट स्वीट अलर्ट इसके नाम से बना लेंगे। तो सेट स्वीट अलर्ट दूसरा हमने बनाया, ठीक है। इक्वल टू का सिंबल देंगे, यूज स्टेट वाले हुक का यूज करेंगे और यहाँ पर आपको जेसन का सिंबल देना है इसके अंदर। सबसे पहली प्रॉपर्टी इसके अंदर सेट करना है आपको स्टेट के नाम से। स्टेट का वैल्यू आपको यानी कि यहाँ पर फॉल्स रखना है, पहले से हमें नहीं दिखाना है इसलिए इसको फॉल्स रखेंगे। कॉमा से सेपरेट करेंगे। टाइटल का वैल्यू दीजिए, टाइटल का वैल्यू आप डिफाइन करना जो डिफाइन करिए यहाँ पर। तो फिलहाल एम्प्टी रखता हूँ और यहाँ पर टाइप का वैल्यू मैं फिलहाल सॉरी यहाँ पर आइकन का वैल्यू दीजिए, आइकन के नाम से प्रॉपर्टी सेट किया, इसका वैल्यू भी एम्प्टी रखिए। और मैसेज के नाम से एक प्रॉपर्टी सेट करेंगे इस तरीके से, मैसेज का वैल्यू क्या रखना है वो यहाँ पर एम्प्टी रखिए, ठीक है। तो इस सब चीज़ों को हमने एम्प्टी रखा। अच्छा, ये जो आइकन है इसके अंदर डिफॉल्ट नाम का एक जो है लगा दो, डिफॉल्ट लगा दो, डिफॉल्ट लिख दो, नहीं तो एक मैसेज आता है, वार्निंग आता है, इसके अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू होना चाहिए, ठीक है। अब इसके लिए आपने स्टेट हैंडल किया, ये कॉपी कर लो जरा, नीचे की तरफ आ जाओ। ये जो स्वीट अलर्ट वाला कांस्टेंट, इसके अंदर सबसे पहले शो के नाम से प्रॉपर्टी सेट करो और इसका वैल्यू एक टेम्पलेट लिटरल असाइन करेंगे। स्वीट अलर्ट के अंदर से स्टेट वाली प्रॉपर्टी को रीड कर लेंगे। तो पहले से अब ये नहीं दिखेगा, यानी कि जो पहले से दिख रहा था वो नहीं दिखेगा अब। इसके नीचे ये जो टाइटल है, यहाँ पर जो आपके टाइटल, आपके द्वारा जो टाइटल बनाया जाएगा उसको डिफाइन करना है। टेम्पलेट लिटरल को असाइन करेंगे, स्वीट अलर्ट के अंदर से टाइटल वाले प्रॉपर्टी को रीड कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको टाइप को डिफाइन करना है आइकन के लिए, इसको हटा दीजिए जरा। टाइप के नाम से प्रॉपर्टी सेट करेंगे इस तरीके से और टाइप का वैल्यू आपको इस तरीके से डिफाइन करना है, टेम्पलेट लिटल, और यहाँ पर आपको यानी कि स्वीट अलर्ट के अंदर से डॉट आइकन को रीड कर लेना है, तो जो भी आइकन होगा वो आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये हो गया। अच्छा, मैसेज का वैल्यू भी आपको चेंज करना है, तो मैसेज का वैल्यू टेम्पलेट लिटल को असाइन करिए और इसके अंदर से डॉट मैसेज वाली प्रॉपर्टी को रीड कर लिया। तो मैंने इसको रीड कर लिया। अभी अगर आपको देखना है तो ये जो स्टेट का वैल्यू है इसको ट्रू कर दीजिए, तभी वो दिखेगा। स्टेट का वैल्यू जब ट्रू करेंगे तो ये दिख जाएगा। देखिए नोटिस करिए, अभी मैसेज ना है ना कुछ टाइटल है, ये डायनेमिक आएगा, ठीक है। तो अभी स्टेट का वैल्यू फॉल्स कर दीजिए ताकि ये पहले से हाइड रहे। तो मैं स्टेट का वैल्यू फॉल्स कर दिया ताकि ये पहले से हाइड रहे। नोटिस करिए पहले से हाइड रहेगा। अब कब दिखाना है, इस यूज इफेक्ट के अंदर आ जाओ। अगर सक्सेस का रिस्पॉन्स आया तो वो दिखना चाहिए। तो यहाँ पर आपको अपडेट करना है, इसलिए इसके अंदर रिटर्न कीवर्ड का यूज करेंगे और यहाँ पर सेट स्वीट अलर्ट इसको कॉल करेंगे, सेट स्वीट अलर्ट को, और इसके अंदर जेसन के फॉर्म में डेटा आपको अपडेट करना है। तो पहले तो आपको यहाँ पर स्टेट का वैल्यू ट्रू कर देना है, तो स्टेट के नाम से जो प्रॉपर्टी उसको सेलेक्ट करिए और यहाँ पर इसका वैल्यू ट्रू कर दिए। तो ट्रू करेंगे जैसे वो दिख जाएगा। मैसेज के नाम से जो प्रॉपर्टी उसको अपडेट करिए, मैसेज में लिख देंगे हम डेटा इंसर्टेड, मैंने ऐसे लिख दिया डेटा इंसर्टेड, ठीक है। यहाँ पर उसके बाद कॉमा से सेपरेट करेंगे। टाइटल के नाम से जो प्रॉपर्टी उसको अपडेट करिए, तो टाइटल को हम डिफाइन कर देंगे इस तरीके से यहाँ पर गुड जॉब, मैंने लिख दिया गुड जॉब, ठीक है। उसके बाद कॉमा से सेपरेट करेंगे, आइकन का वैल्यू सेट करेंगे, तो आइकन का वैल्यू हो जाएगा सक्सेस, सक्सेस मैंने डिफाइन कर दिया इस तरीके से सक्सेस, ठीक है, ये हो गया। इसी स्वीट अलर्ट को कॉपी कर लिए कंट्रोल सी करके, अगर कुछ फेल्ड हुआ है तो यहाँ पर आएंगे, तो फेल्ड एक ही केस में होगा आपका, अगर ईमेल अगर सेम ईमेल जाएगा तब। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए जरा, अगर आप डायनेमिक मैसेज जाना चाहते हो तो यहाँ पर आप ऐसे लिखेंगे, यानी कि जो एच टी टी पी एरर है उसके अंदर से डायरेक्ट डेटा और डेटा के अंदर से मैसेज को रीड कर लेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। मैसेज वाली प्रॉपर्टी रीड करिए।
गुड जॉब की जगह यहाँ पर आप लिखिए जरा फेल्ड, फील्ड लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने फील्ड लिख दिया और यहाँ पर आपको एरर का आइकन दे देना है या वार्निंग का आइकन दे देना है। ये हो गया, यहाँ पर भी ट्रू हो जाएगा। आइए जरा देख लेते हैं क्या आता है, एक बार रिलोड कर लेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ से कुछ नया डेटा मैं इंसर्ट करता हूँ या पुराना डेटा इंसर्ट करिए, इस तरीके से मैंने इंसर्ट किया यहाँ पर, यानी कि डुप्लीकेट ईमेल इंसर्ट कर रहा हूँ, देखता हूँ इंसर्ट होता है कि नहीं। तो लोगो में जाएंगे, ओपन कर लेंगे और इस पर क्लिक करिए रजिस्टर पे, ये देखिए नोटिस करिए फेल्ड का मैसेज है डुप्लीकेट ईमेल, ठीक है। अब ओके करने पे ये कट होना चाहिए, अभी ओके करेंगे तो कुछ नहीं होगा, एरर आएगा, ठीक है। ओके करने पे ये कट होना चाहिए, इसके लिए आपको, ठीक है, ये देखिए एरर आया, इसको कट कर देते हैं जरा। लोकल होस्ट ऐसे लिखेंगे, लोकल होस्ट थ्री थाउजेंड, ठीक है, तो आपका आ जाएगा, ठीक है, ये आ गया। अब ओके करने पे कट होना चाहिए, तो यहाँ पर आ जाओ। अच्छा, यहाँ पर आपको कस्टम बटन अगर बनाना चाहते हो तो कस्टम बटन भी बना सकते हो, यानी कि कस्टम बटन भी आप बना सकते हो। तो हम कस्टम बना, बटन बना लेंगे यहाँ पर एक। तो यहाँ पर आप ऐसे लिखेंगे कस्टम बटन्स के नाम से एक प्रॉपर्टी होता है, इसका वैल्यू जेसन ऑब्जेक्ट, इसके अंदर आप फ्रेगमेंट को स्टार्ट करेंगे और इसी फ्रेगमेंट के अंदर आपको काम करना है। तो यहाँ पर आप बटन्स के नाम से, यानी कि बटन को अगर आपने इंपोर्ट किया होगा, इसको डिफाइन करिए और यहाँ पर ओके के नाम से डिफाइन कर दीजिए। और इसको अगर आपको डिजाइन करना है तो क्लास नेम का यूज करिए, क्लास नेम में B T N, B T N hyphen primary danger जो रखना है वो रखिए। तो मैं प्राइमरी कर देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। और बॉर्डर वगैरह देना तो बॉर्डर वगैरह भी दे सकते हैं आप। यहाँ पर क्लिक करेंगे, अच्छा इस पर क्लिक करने पे हाइड होना चाहिए वो चीज़, तो यहाँ पर आप इंटर कर लीजिए, यहाँ पर भी इंटर कर लीजिए इस तरीके से। इसमें ऑन क्लिक इवेंट का यूज करेंगे, ऑन क्लिक इवेंट का, और यहाँ पर आपको एक कॉल बैक देना है इस तरीके से, सेट स्वीट अलर्ट, इसको अपडेट करना है। तो सेट स्वीट अलर्ट को ऐसे कॉल करिए, इसके अंदर जेसन को अपडेट करना है, स्टेट का वैल्यू आपको फॉल्स कर देना, तो स्टेट का वैल्यू क्या कर देंगे, फॉल्स। अब जैसे आप ओके करेंगे वो हाइड हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको डिफाइन करना है बटन के अंदर, कस्टम बटन जो आपने बनाया वो आपको ओके दिखेगा वहाँ पर। नोटिस करिए, एक बार रिलोड कर लेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर मैं कुछ नया डेटा डालता हूँ इस बार। ये देखिए मैंने नया डेटा डाला ताकि रजिस्टर हो जाए। मोबाइल नंबर डाल दूंगा, पासवर्ड मैंने डाल दिया, फोटो चूज़ कर लूँगा इस तरीके से यहाँ से। तो ये वाला मैंने फोटो चूज़ किया, रजिस्टर पे क्लिक करूँगा, ये देखिए गुड जॉब रजिस्टर हो गया। ओके करेंगे तो ये कट हो जाएगा, यानी कि ये कट हो गया। अगर दोबारा सेम ईमेल अगर आप इंसर्ट करेंगे तो फेल होना चाहिए। अच्छा ठीक है, यहाँ पर एक बार रिलोड करेंगे, यहाँ पर क्लिक करिए ज़रा, फिर से सेम ईमेल डालिए, यानी कि सेम ईमेल से रजिस्ट्रेशन करते हैं अगर आप, तो फेल्ड का मैसेज आना चाहिए। मैंने यहाँ पर ओपन किया और इस पे क्लिक करूँगा, ये देखिए ना फेल्ड हो गया, यानी कि डुप्लीकेट ईमेल मैसेज आ रहा है। तो अभी तक हमने जो काम किया है, यानी कि वो रजिस्टर का काम कर लिया है। अब लास्ट पार्ट में, यानी कि अगले पार्ट में हम डेटा यहाँ पर लोड करेंगे। मॉडल वगैरह भी कट होना चाहिए, यानी कि रजिस्टर होने के बाद मॉडल वगैरह भी कट हो जाना चाहिए। उसके लिए आपने मॉडल का स्टेट फॉल्स करना है। तो नोटिस करिए, यहाँ पर आइए ज़रा, ये देखिए आपने मॉडल के लिए मॉडल का नाम से सेट मॉडल के नाम से कांस्टेंट है, यहाँ पर आ जाओ, इसको कॉपी कर लो और ये जो यूज इफेक्ट है इसके अंदर आ जाओ, यूज इफेक्ट के अंदर ही आ जाना है आपको।
यहाँ पर आपको अपडेट करना है, तो आपको दो चीज़ों को अपडेट करना है, इसलिए इसको आपको एक ब्रैकेट से लॉक करना होगा। तो ऐसे ब्रैकेट लॉक करेंगे, यानी कि यहाँ पर एक ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे और लास्ट में एक ब्रैकेट क्लोज कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से ये हो गया क्लोज, ठीक है, ये आपका पहला रिटर्न हो गया। उसके बाद कॉमा देंगे और यहाँ पर आपको सेट मॉडल को रिटर्न करना है, तो सेट मॉडल का वैल्यू आपको फॉल्स कर देना है, तो वो अब आपको हाइड हो जाएगा, यानी कि मॉडल भी हाइड हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो इसी के केस में आपको मॉडल हाइड करना है। अच्छा, यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम, एक बार रिलोड कर लेंगे, तो रिलोड कर लेंगे। अच्छा, यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम बताया जा रहा है, यहाँ पर शायद हमने टर्मिनेट कर दिया, यहाँ पर टर्मिनेट नहीं होगा, ठीक है। एक बार रिलोड करेंगे फिर से, चला गया। यहाँ पर आइए ज़रा नया डेटा इंसर्ट करेंगे कुछ, तो मैं यहाँ से नया डेटा इंसर्ट कर लेता हूँ। ये वाला ईमेल डाला मैंने, मोबाइल नंबर डाल दूंगा, पासवर्ड डाल दूंगा इस तरीके से। ये वाला मैंने फोटो चूज़ किया, यहाँ से जाके ओपन कर लेंगे, रजिस्टर पे क्लिक कर देंगे। ये देखिए मॉडल हाइड हो गया और गुड जॉब, यानी कि रजिस्ट्रेशन हो गया। ओके कर देंगे तो ये चला जाएगा, ठीक है। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी, कुछ इशू है जरूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। Thanks for enjoying the education of just for code. See you soon. जय हिंद, जय भारत।